अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel food and health. आज मैं आपसे एक bread recipe शेयर करूंगी जो कि बेहद आसानी से बन जाती है और आजकल हम रमज़ान मुबारक के महीने में न्यू रेसिपीज़ ट्राई करना पसंद करते हैं और ऐसी रेसिपीज़ जो झटपट बन के तैयार हो जाएं वो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं, खाने में भी बढ़िया लगे और बन के भी जल्दी से तैयार हो जाए। आज हम इसी रेसिपी को बनाना सीखेंगे जो कि बच्चों को और बड़ों को सभी को बेहद पसंद आने वाला है। एकदम सॉफ्ट है और एकदम मेल्ट इन माउथ है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें गैस पे पैन रखना है और थोड़ा सा बॉटम में पानी डाल देना है ताकि हमारा मिल्क जले नहीं। उसके बाद दो कप मिल्क हम लेंगे और हम पैन में ऐड कर देंगे बॉईल होने के लिए और वन फोर्थ कप में हम टू टीस्पून कस्टर्ड पाउडर लेकर के अच्छे से उसको मिला देंगे। इसको हम ठंडे ही मिल्क में मिलाएंगे ताकि लम्स ना पड़ें और बहुत अच्छे से डिज़ोल्व कर लेंगे और साइड रख लेंगे और वेट करते हैं मिल्क में बॉईल आने का। जैसे ही मिल्क में बॉईल आ जाएगा हम धीरे धीरे इसको चलाते हुए कस्टर्ड मिल्क को इसमें ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसको थोड़ा सा पकाएंगे। तो धीमी आंच पे हमें इसे पकाना है और कंटिन्यूसली इसको चलाते रहना है। अगर हम छोड़ देते हैं तो कुछ लम्प्स बनने का आ, के चांसेस रहते हैं और जो कस्टर्ड है वो भी बॉटम में स्टिक होने लग जाता है। जैसे ही ये थोड़ा सा पक जाएगा फिर हम इसमें शुगर ऐड कर देंगे। इसमें मैंने थ्री टीस्पून शुगर ऐड करी है, बाकी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जब ये अच्छे से पक जाएगा फिर हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। पहले हमें इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा करना है। आप चाहें तो फ़ैन के नीचे रख सकते हैं। फिर जैसे ही नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आएगा तो फिर आप इसको थोड़ा फ्रिज में रख दें। इसके बाद हम एक मिक्स तैयार करेंगे। इसको आप कह सकते हैं इंस्टेंट रबड़ी मिक्स, जो कि बेहद टेस्टी लगता है। इसके लिए मैंने दो सैशे मिल्क पाउडर ले लिया है और इसमें थ्री टेबल स्पून मलाई, जो कि फ्रेश मलाई है, इसको आप ऐड कर दें टू टेबल स्पून या फिर थ्री टेबल स्पून। इसके बाद इसको थोड़ा मीठा करने के लिए इसमें हम थोड़ा शुगर डालेंगे और शुगर के लिए या तो आप उसको शुगर पाउडर ऐड कर दें इसमें या फिर देसी खांड ऐड कर दें। मैं टू टीस्पून इसमें देसी खांड ऐड कर रही हूँ और इस मिक्स को बहुत अच्छे से मिक्स कर देना है। जब हम इसे मिक्स करेंगे तो ये हमें थोड़ा सा थिक लगेगा मिल्क पाउडर की वजह से, तो इसकी कंसिस्टेंसी को ठीक करने के लिए हम इसमें थोड़ा सा चिल्ड मिल्क ऐड कर देंगे और इसको मिला लेंगे। जब ये एकदम स्मूथ हो जाएगा फिर हम इसको साइड रख देंगे और नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। ये हमने ब्रेड स्लाइसेस ले लिए हैं, इसके एजेस को हमें कट कर देना है और इन एजेस को हम वेस्ट नहीं करेंगे। इनके ब्रेड क्रम्स बहुत अच्छे बनते हैं और उसके लिए फिर आप कोई भी रेसिपी में इनको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारी ब्रेड के एजेस को मैंने कट कर लिया है और उसके बाद हम करेंगे नेक्स्ट स्टेप की तैयारी। ये रेसिपी बेहद आसान है, बहुत जल्दी से बन जाती है। आप इस रमज़ान मुबारक में इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें।
सारे ब्रेड के कॉर्नर्स को कट करने के बाद अब हम इस पे इस मिक्स को अप्लाई करेंगे। इवनली अप्लाई करना है और उसके बाद दूसरे स्लाइस को इसके ऊपर रख के अच्छे से स्टिक कर देना है और फिर इस शेप में इसको कट कर लेना है छोटे छोटे फोर स्क्वायर्स में। आप चाहें तो इनके ट्रायंगल्स भी बना सकते हैं। इस तरह से सारी ब्रेड स्लाइसेस को हम तैयार कर लेंगे। सारे मिक्स को इवनली हम स्प्रेड करेंगे और दूसरी ब्रेड स्लाइस को इसके ऊपर स्टिक करके हम इसको फोर पीसेस में कट कर लेंगे। जब ये इस तरह से सारे पीसेस तैयार हो जाएंगे फिर हम इनको साइड में रख लेंगे और आगे की प्रिपरेशन करेंगे। इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाती है और टेस्टी भी लगती है। तो ये देखिए सारे पीसेस कट हो गए हैं। इसके बाद एक बड़ी सी हम डिश लेंगे और उसमें ये जो रबड़ी पेस्ट हमने बनाया था इसको पहले हम स्प्रेड करेंगे, उसके बाद हम इनको असेंबल कर देंगे। तो है ना कितनी आसान सी रेसिपी। ये देखिए बॉटम में इस तरह से हमने इस रबड़ी पेस्ट को स्प्रेड कर दिया है। यहाँ पे एक स्टेप है जो मैंने स्किप किया है, उसको आप ज़रूर फॉलो करें। जब मैं इस तरह से ब्रेड को लगा रही हूँ इस डिश में तो ऊपर से आप चिल्ड मिल्क को पोर कर दें, इससे ब्रेड स्लाइसेस एकदम सॉफ्ट हो जाएंगे और बहुत अच्छे से कस्टर्ड जो है वो भी इसमें मिक्स हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे मैंने ब्रश करना मैं भूल गई थी इसमें मिल्क को ऊपर से, तो आप स्पून से या तो ब्रेड को डिप कर लें मिल्क में फिर इसमें रखें, या फिर ऊपर से इस पर मिल्क आप पोर कर दें। बहुत अच्छे से लगाने के बाद, मिल्क डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा रबड़ी पेस्ट लगाएंगे और फिर ये जो हमने चिल्ड किया था कस्टर्ड मिल्क को इसे ऊपर से पोर कर देंगे। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही होगी, तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। उसके बाद आती है बारी इसको गार्निश करने की, और इसके लिए आप जो चाहे नट्स इसमें लगा सकते हैं, कुछ आप इसमें चॉप्ड फ्रूट्स भी ले सकते हैं। और इसके बाद हम इसको इस तरह से बस गार्निश करेंगे और थोड़ा सा रेफ्रिजरेट कर देंगे। तो टाइम से आप इसको बना लें, अराउंड वन आवर पहले बना लें अफ्तार से, और इसको इस तरह से फिर फ्रिज में रख के चिल्ड कर लें और फिर इसको सर्व करें। तो है ना ये बेहद आसान सी रेसिपी, जल्दी से बनने वाली। और इसको थोड़ा सा कलर इफ़ेक्ट और क्रंच और टेस्ट सब कुछ देने के लिए मैंने इसमें थोड़े से अनार के दाने ऐड किए हैं। आप चाहें तो रोज़ पेटल्स भी लगा सकते हैं और चाहें तो कुछ फ्रूट्स की लेयर भी लगा सकते हैं। हर तरीके से ये बहुत बढ़िया लगती है। तो ये झटपट सी बनने वाली रेसिपी है आपके लिए। आप इसको ज़रूर ट्राई करें और मेरे साथ अपने कमेंट्स शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलती हूँ आपसे एक और टेम्पटिंग सी रेसिपी के साथ। Till then, happy cooking, happy Ramzan, take care, अल्लाह हाफिज़।